नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। गवर्नमेंट के माध्यम से pmmvy yojana की शुरुआत कर दी गई है, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना। इसके अंतर्गत महिलाओं को छह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। किस प्रकार से आप सभी को इसमें आवेदन करना है और जो पेमेंट आपको मिलेगा वो आपके आधार बेस्ड डीबीटी जो बैंक अकाउंट में लिंक है उसी बैंक अकाउंट में आपका पैसा आएगा। तो किस प्रकार से आपको आवेदन करना है और यह योजना का क्या लाभ होगा महिलाओं को, इसके बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूं। साथ ही साथ किस प्रकार से आप सभी इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे, registration किस प्रकार से करेंगे, इसका कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। जैसा कि इसमें साफ-साफ बताया गया है कि जो ये स्कीम की शुरुआत की गई है वह महिलाएं जो कि जो गर्भवती महिलाएं हैं या फिर जो जिनके बहुत छोटे-छोटे बच्चे हैं, तो उन सभी के लिए इस योजनाओं को शुरुआत की गई है, जहां पे आप लोग इनका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन कैसे करना है, ये आवेदन आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से भी कर सकते हैं और लैपटॉप या कंप्यूटर के माध्यम से भी कर सकते हैं। और अगर आपको इस योजना के अंतर्गत आवेदन करने में किसी भी प्रकार का कोई भी त्रुटि या प्रॉब्लम आ रहा है तो आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर जाकर भी इस योजना में ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं। सो आइए देखते हैं मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर की मदद से किस प्रकार से आप सभी खुद से इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।
दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। अगर अभी तक आप सभी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी को इसकी ऑफिशियल साइट पर आना होगा। इसका ऑफिशियल साइट का जो लिंक है मैं आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप सभी के सामने इस प्रकार से ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। ध्यान रहे ये फॉर्म आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी भर सकते हैं और अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है तो उसके द्वारा भी भर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप सभी के सामने ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। अब इसमें आपको आवेदन करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाता है सिटीजन लॉगिन। सेकंड यहाँ पर आप सभी को दिखता है लॉगिन का ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पर जो आम आदमी है, यानी कि जो मैं, जैसे कि मैं हूँ या आप हैं, तो आप एक सिटीजन हैं, तो सिटीजन लोग किस प्रकार से इसमें आवेदन करेंगे, इसके लिए आपको यहाँ पर सिटीजन लॉगिन का एक ऑप्शन दिख रहा है। आपको बस इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सिटीजन लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आप सभी के सामने जो है registration पेज ओपन हो जाएगा। और registration पेज ओपन हो जाने के बाद आप सभी को यहाँ पर इस प्रकार से अपना एक मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है और फिर आपको वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालेंगे और आप अपना नाम डालेंगे और यहाँ पर आप जो है रिलेशनशिप विथ बेनिफिशियरी को सेलेक्ट करके क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो बन जाएगा। अब इसके बाद फिर आप सभी को इसमें लॉगिन करना है, तो लॉगिन करने के लिए आप इस प्रकार से सिटीजन लॉगिन पे आएंगे। यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और जो भी आपने सेलेक्ट किया था रिलेशन विथ बेनिफिशियरी में वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फिर आप सभी जो है इसके अंदर सक्सेसफुली जो है इस प्रकार से लॉगिन आ जाएगा। यहाँ पे ओटीपी डाल के वैलिडेट पे क्लिक करेंगे और फिर आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन हो जाने के बाद आपका जो अकाउंट है प्रॉपर तरीके से यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। अब आपको लॉगिन होना होगा, तो लॉगिन होने के लिए पुनः आपको अपना नंबर डालना है, वेरीफाई पे क्लिक करना है और इसके बाद फिर आप सभी इसके अंदर प्रॉपर तरीके से लॉगिन हो जाएंगे। जैसा कि आप देख पाएंगे जो सिटीजन लॉगिन होम पेज होगा कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। इस टाइम में जो है आपको पीडीएफ पीपीटी के द्वारा समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि जो ऑफिशियल registration का जो सिटीजन वाला ऑप्शन था अभी फिलहाल उसका कुछ सर्वर इशू चल रहा है, बैकएंड से काम चल रहा है, तो इसीलिए आपका अगर वो ऑप्शन वर्क नहीं कर रहा है तो थोड़ी देर बाद आप ट्राई करेंगे तो वो ऑप्शन चालू हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे इस प्रकार से आप सभी के सामने ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको मिलेगा data entry, beneficiary registration, update child birth and इस प्रकार से कई सारे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे डाटा एंट्री पे आएंगे। डाटा एंट्री पे आने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से बेनिफिशियरी जो registration फॉर्म है उस पर क्लिक करना है। इतना क्लिक कर देते ही आप सभी के सामने इस प्रकार से जो registration फॉर्म है ये आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको पर्सनल प्रोफाइल में यहाँ पर देख पाएंगे पूछ रहा है कि beneficiary employee of central government, क्या ये जो बेनिफिशियरी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट में एम्प्लॉय यानी सरकारी नौकरी करने वाला है, तो अगर है तो यस करेंगे, अदरवाइज आपको नो पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो है अप्लाइंग फॉर फर्स्ट चाइल्ड है या सेकंड चाइल्ड है या फिर गर्ल है, लड़का है लड़की जो भी है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नंबर ऑफ लिविंग चिल्ड्रंस कितने हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद पूछ रहा है does the beneficiary have Aadhaar card, अगर है तो यस पे क्लिक करेंगे, उसका नाम डालेंगे, आधार नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, एज कितनी है वो डालेंगे, कैटेगरी आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, मोबाइल नंबर आपको यहाँ डालना है। एलिजिबिलिटी प्रूफ में यहाँ पर जो है आप डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करेंगे, डॉक्यूमेंट नंबर यहाँ डालेंगे और यहाँ पे आपको चूज फाइल पे क्लिक करके उस डॉक्यूमेंट को अपलोड करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स में M S P card detail मांगा जा रहा है, तो जो कि आपको प्रॉपर तरीके से फिलअप करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रेजेंट एड्रेस में आपके आधार में जो भी एड्रेस है कंप्लीटली वही एड्रेस फिल करना है और जिस बैंक में आपको जो पैसा है चाहिए वो आपको बैंक डिटेल यहाँ पे फिल करना है। लेकिन ध्यान रहे आपको यहाँ पे वही बैंक अकाउंट फिल करना है जिस बैंक अकाउंट में आपका आधार डीबीटी लिंक है, क्योंकि आपको पता है आज की डेट में जो भी पैसे गवर्नमेंट के माध्यम से ट्रांसफ़र किए जाते हैं वो हमेशा डीबीटी बेस्ड अकाउंट में ही जाता है। तो ये ध्यान रहे कि जो बैंक अकाउंट आप यहाँ पे दे रहे हैं उसमें आपका आधार डीबीटी का लिंक होना ज़रूरी है। ये आप कैसे चेक करेंगे, इसके लिए आप सभी जो है इस प्रकार से यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, यानी कि अगर आप मोबाइल में कर रहे हैं तो गूगल को ओपन करना है और आपको यहाँ पर जो है आधार मैप पर क्लिक करोगे, ठीक है, आधार मैप, तो आप सभी यहाँ से इस वाले ऑप्शन से चेक कर सकते हैं। आधार मैपिंग स्टेटस पे क्लिक करके आप अपना आधार नंबर डालोगे, आपके आधार में एक ओटीपी आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है check Aadhaar bank account linking status, ठीक है। बस आपको इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। फिलहाल अभी इस प्रकार से इसे क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने जो इस प्रकार से पोर्टल है UIDAI का, ये ओपन होके आ जाता है। तो यहाँ पर आप सभी प्रॉपर तरीके से चेक कर पाएंगे। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है बैंक सीडिंग स्टेटस, ठीक है। इस पर आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है इस प्रकार से ओपन होगा। हालांकि दोस्तों इसका सर्वर थोड़ा सा कभी-कभी स्लो रहता है, कभी-कभी ओपन नहीं होता है, तो आपको दोबारा से ट्राई करना है। अब यहाँ पे अपना आधार नंबर डालोगे, कैप्चा कोड डालोगे और यहाँ पे लॉगिन विथ ओटीपी पे क्लिक करोगे। आपके आधार में जो नंबर लिंक होगा वो उस पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल के जैसे आप वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर जो भी आधार आपके बैंक में आधार डीबीटी लिंक है वो बैंक का नाम आ जाएगा। तो वही बैंक का आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डालना है और ब्रांच नेम डाल देना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देते हैं तो फिर आपका जो registration है कंप्लीट हो जाता है सक्सेसफुली। और इसके बाद फिर आप अपना यहाँ पर जो है स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करेंगे और इसके बाद फिर आप सभी जो है अपना एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे। आपका एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो कुछ इस प्रकार से आप सभी को यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे सबसे पहले आपका यहाँ पर फील्ड जो होता है फील्ड एस एन एस ओ करते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सुपरवाइज़र होते हैं उनके पास जाएगा। उसके बाद फिर जो है अप्रूवल ऑफिसर के पास जाएगा। जैसे ही आपका यहाँ पे एप्लीकेशन अप्रूव होगा तो जो छः हज़ार रुपये का अमाउंट है वो सीधे आपके बैंक अकाउंट में आधार डी बी के डी बी टी के थ्रू ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग बहुत ही आसानी से प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और अगर आपको अभी आवेदन करने में इशू आ रहा है या आपका जो सिटीजन लॉगिन वाला ऑप्शन है ये वर्क नहीं कर रहा है तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि जैसे ही इसका सिटीजन लॉगिन वाला ऑप्शन स्टार्ट होता है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से तुरंत सूचित करूँगा, ताकि आप लोग अपना सिटीजन लॉगिन करके आवेदन कर लें। धन्यवाद।